मैं हूं सैयद नूरान और Indian Media Book में आपका स्वागत है। आज 16 जनवरी काफ़ी ऐतिहासिक दिन है। हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने कहा था कि आज देश भर में वैक्सीन्स कोविड 19 के वैक्सीन्स के शॉट्स दिए जाएंगे, यानी वैक्सीन्स के डोसेस का पहला फेज़ आज शुरू होगा। और हेल्थ डिपार्टमेंट ने वेडनेसडे के दिन ये इंस्ट्रक्शन दी हैं कि जैसे ही honourable prime minister Narendra Modi video conference के थ्रू इनॉग्रेशन करेंगे 10:30 को, उसके बाद डिपार्टमेंट खुद सारे हेल्थ वर्कर्स को ब्रीफिंग्स देगा ताकि ये मुहिम इफेक्टिवली चल सके। 3600 साइट्स यानी 3600 हेल्थ सेंटर्स बनाए गए हैं, जिसमें से 100 लोग हर हेल्थ सेंटर में अलॉटेड हैं एडमिनिस्टर करने के लिए, यानी देखभाल करने के लिए, और 300 लोग को पर डे वैक्सीन दिया जाएगा, यानी वैक्सीन के शॉट्स दिए जाएंगे। तो कोविड 19 के वैक्सीन के पहले फेज़ में one lakh seventy one thousand health care workers और फ्रंटलाइन स्टाफ को शॉट्स दिए जाएंगे, यानी वैक्सीन के डोसेस दिए जाएंगे। और जैसे हमारे हेल्थ मिनिस्टर डॉक्टर सुधाकर ने कहा कि 28 डेज़ के बाद दूसरा शॉट दिया जाएगा और 45 डेज़ तक डॉक्टर्स उनको ऑब्जर्वेशन में रखेंगे और लोगों को अपना ख्याल रखना पड़ेगा। बढ़ते हैं अगली खबर की तरफ, जहां कल 11 लोगों की एक्सीडेंट में मौत हो गई। कहा जा रहा है कि स्कूल रियूनियन ट्रिप पर जा रहे थे ये लोग गोवा को मिनी बस में, और कल धारवाड़ के पास मिनी बस की एक्सीडेंट हो गई और 11 लोगों की मौत हो गई और 6 लोगों को सीरियस इंजरीज हुई हैं। धारवाड़ सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस का कहना है कि ये सारे लोग Davangere Saint Paul's convent school के स्टूडेंट्स हैं और इन लोगों ने स्कूल रियूनियन ट्रिप ऑर्गेनाइज की गोवा को। 3 दिन का ट्रिप था ये, और मिनी बस धारवाड़ से सुबह 5 बजे निकली और 7:30 को एक्सीडेंट हो गया। पुलिस को 4 घंटे लगे सारे लोगों को बाहर निकालने में, जिनमें से 11 लोगों की मौत हो गई और 6 लोगों को सीरियस इंजरीज हुई हैं। मरे हुए 11 लोगों में 9 फीमेल्स थीं, जिनमें से एक मेडिकल कॉलेज के प्रोफेसर भी थे। अगली खबर, कर्नाटका गवर्नमेंट ने 25 लाख रुपए की फंड्स की मंजूरी दी है। ये फंड्स किसी भी डेवलपमेंट के लिए नहीं, किसी भी इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए नहीं दी गई है, ये एक पर्सनल कमिटमेंट को पूरी करने के लिए दी है। बीजेपी के एमएलए ने 2019 में एक कसम खाई थी कि अगर बीएस येदियुरप्पा सीएम बनते हैं तो वो वुडन चैरियट कलानेतेश्वरा टेम्पल को डोनेट करेंगे और भैरवेश्वरा टेम्पल को रिजुवेनेट करेंगे, यानी फिर से नया बनाएंगे। तो अब एमएलए की कसम पूरी करने के लिए उन्होंने कर्नाटका गवर्नमेंट से 35 लाख का फंड मांगा, जिसमें बी एस येदियुरप्पा ने 25 लाख रुपीस का फंड सैंक्शन कर दिया है, अलॉट कर दिया है। तो इस पूरे सिनेरियो को लेकर कर्नाटका में कई सारे लोग इसका हंगामा मचा रहे हैं, कह रहे हैं कि इतने सारे रुपए सिर्फ किसी की कमिटमेंट को पूरी करने के लिए दिए जा रहे हैं और किसी भी तरह के डेवलपमेंट के लिए किसी भी तरह का फंड्स रिलीज़ नहीं किया जा रहा है। तो आप बने रहिए Indian Media Book के साथ and thank you for watching.